हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Sona Ki Rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं देसी स्टाइल winterspecial recipe, जो है U.P की मोस्ट मोस्ट फेवरेट फेवरेट और बहुत ज़्यादा पसंद की जाने वाली रेसिपी में से एक, जिसे देखकर आपके मुंह में पानी आना तो लाजमी है। तो ज़रा भी देर न करते हुए चलिए हम शुरू करते हैं अपनी रेसिपी। तो आइए, इसे बनाने के लिए हमें चाहिए एक कटोरी chana dal, जिसे हमने रात भर पहले रात भर भिगो दिया था। आप चाहें तो तीन चार घंटे पहले भी भिगो सकते हैं। और इसके मिक्सचर के लिए हमें चाहिए hing, नमक, पिसा भुना जीरा, लहसुन। लहसुन की मात्रा इसमें थोड़ी ज़्यादा रहेगी, और हरी मिर्च, और ये हरी मटर और हरा धनिया, क्योंकि हम chana dal और मटर दोनों का मिक्स करके आज ये रेसिपी बनाएंगे। तो हमने मिक्सी में मटर, chana dal, हरी मिर्च, लहसुन सबको एक साथ मिला के पीस लिया है। हमें बहुत ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, हमें थोड़ा अगर थोड़ा बहुत हल्का सा मोटे में भी रहेगा तो भी अच्छा है, बहुत एकदम पाउडर नहीं बनाना। अब हम इसमें hing डाल देंगे और हमारा भुना जीरा, और हमने जो धनिया काट के रखी हुई थी इसे भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। और याद रखें कि नमक इसमें हम अभी नहीं डालेंगे, वो हम आपको बाद में बताएंगे कि नमक हमें इस इसमें कब इस्तेमाल करना है। अगर हम अभी इसमें नमक डाल देंगे तो ये पानी रिलीज़ कर देगा, जो हमें फिर उसको फिलिंग उसकी करने में, भरने में मिक्सचर को दिक्कत होगी। इसलिए हम नमक इसमें लास्ट टाइम पे डालेंगे, जब हम एकदम शुरू करेंगे भरने की रेसिपी तब हम इसमें नमक डालेंगे। अब हम एक भगोने में पानी लेके इसे इसमें थोड़ा सा एक चम्मच हमने तेल डाल दिया है इस पानी इसमें, और हम इस पे ऐसे जाली वाला बर्तन ये रख रख लेंगे और इसमें हमने पूरा oil लगा दिया है। इसे हम साइड में रख देंगे। ये प्रिपरेशन हमें पहले ही करके रख लेनी है। और चलिए अब हम अब हम अपना आटा गूंथते हैं। तो हमने एक कटोरी गेहूं का आटा और चार कटोरी हमने चावल का आटा लिया है। तो ये रेशियो आप रखेंगे तो आपको, अगर आप पूरा चावल का आटा लेंगे तो भी हो सकता है, लेकिन खाली चावल के आटे से थोड़ा सा टूटने लगता है, आपको बेलने में थोड़ी सी दिक्कत होगी। इसलिए मैंने आपको सजेस्ट किया कि आप थोड़ा सा गेहूँ का आटा भी मिक्स कर लें तो आपको ईज़िली बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। हमने ये पानी लिया है और इसे हमने हल्का गुनगुना किया हुआ है। अब हम आटा मिक्स कर लेंगे और हम गूंद लेंगे अच्छे से आटा। और आटा हमें कड़ा नहीं चाहिए, बहुत एकदम नरम भी नहीं चाहिए, हमें इतना चाहिए कि सॉफ्ट डो हमारा बनके तैयार हो जाए और उतना पानी हमारा बच गया है। अब हम गैस पे भगोना चढ़ा देंगे मीडियम फ्लेम पे करके। हमें ये लोई, इस साइज़ की लोई लेनी है और आटा लगाते हुए हमें इसे बेल लेना है रोटी के आकार में। हमें बहुत हल्के हाथ से इसे बेलना है क्योंकि चावल का आटा है तो ये बहुत आप अगर प्रेशर प्रेशर के साथ आप इसे वो करेंगे तो ये टूट जाएगा, इसलिए हमें बहुत हल्के हल्के हाथों से इसे बेलना है। ऐसे ही धीरे धीरे करते हम इसकी एक रोटी बना लेंगे। और अब हमने ये एक गिलास ली गिलास ली है जिसका थोड़ा नुकीला सिरा है। इससे हम गोल गोल, आपके पास जो भी चीज़ें कुछ हो, ऐसा गोल कटोरी या आप तो कुछ भी ढक्कन कुछ भी ले सकते हैं। इससे हम अपना शेप, ये छोटी छोटी लोई रोटी बनके हम हमारी छोटी छोटी हम तैयार कर लेंगे। और हम अब हम जो हमने मिक्सचर लिया था उसका हाफ मिक्सचर हमने लिया है। हम इकट्ठे पूरे में नमक नहीं मिलाएंगे क्योंकि वो सारे में तो वो बहुत जल्दी वाटर रिलीज़ कर देता है तो हमें फिर दिक्कत होगी, इसलिए हम थोड़े में करके इसमें नमक मिला के फिर हम इसकी फिलिंग करेंगे। और हम एक एक करके सब एक ऐसे भर लेंगे। हमें मिक्सचर अपने हिसाब, अगर आपको ज़्यादा खाना भर के पसंद है तो आप उस हिसाब से अपना कम ज़्यादा फिलिंग कर सकते हैं। और अब हम इसमें, अभी हमें ये पूरा ये भगोना, ये पानी हमारा गर्म हो गया है और हम इसमें जो ऑयल हमने लगाया था उस पर हमने इसको सब बिछा दिया है। और हम इसे पंद्रह मिनट के लिए मीडियम आंच पे इसे हम गैस पे छोड़ देंगे पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट बाद हम इसे खोल के देखेंगे। अगर हमें आपको लग रहा है कि आपका अभी नहीं हुआ है तो आप पाँच मिनट के लिए फिर से इसे आ, कवर कर दें, नहीं तो पंद्रह मिनट में ये हो जाएगा। और फिर हमें थोड़ी देर इसे ऐसे ही ढक के गैस बंद कर देनी है और ऐसे ही ढक के हमें इसे छोड़ देना है। देखिए हमारा ये इतना टेस्टी डिश हमारी बनके तैयार हो गई है।
आप देख सकते हैं। आप अगर ज़्यादा ऑयली नहीं खाना पसंद करते हैं तो आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, और नहीं तो इसे सिर्फ एक चम्मच तेल में, आइए हम आपको दिखाते हैं। इसे करी पत्ता, जीरा और भुना जीरे का हमें हमने थोड़ा सा, या आप लाल मिर्च, पिसी लाल मिर्च थोड़ी सी इसमें तड़के में डाल दें और हम सारे अपने फरे को कढ़ाई में एक साथ कर दें, क्योंकि हमें इसमें बहुत तेल का इस्तेमाल नहीं करना है। हमें सिर्फ एक चम्मच या एक से डेढ़ चम्मच तेल का इस्तेमाल करना है, इससे ज़्यादा नहीं। और हम इसे इसी तरह चलाते हुए मीडियम से मीडियम आंच पे इसे हमें दोनों तरफ से थोड़ा-थोड़ा करके पका लेना है। और ये देखिए हमारी रेसिपी तैयार। क्यों आ गया ना मुंह में पानी? तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी पसंद आई हो तो हमें कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब-, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन दबाना प्लीज़ ना भूलें। Thanks for watching. Thank you.